अपने चैनल Hindi gk tricks पर आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे बृहद्रथ को, यानी ब्रहद्रथ मौर्य को। ये मौर्य वंश के अंतिम शासक थे और आ, ये जो हमारा प्रमुख शासकों की सीरीज चल रही है, इसके अगर आपने वीडियोस को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा, क्लिक करके देख सकते हैं। तो ब्रहद्रथ मौर्य को आज हम डिस्कस करेंगे। तो ब्रहद्रथ मौर्य जो थे ये सतधनवन का पुत्र था, ध्यान रखना है। ब्रहद्रथ मौर्य ब्रहद्रथ मौर्य मौर्य वंश का अंतिम शासक था, ये आपको ध्यान रखना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। ये क्वेश्चन किसी न किसी एग्जाम में पूछा जाता रहता है कि मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था, तो बृहद्रथ था। बृहद्रथ ने मगध पर एक सौ सतासी से एक सौ अस्सी ईसा पूर्व तक शासन किया। ये कहीं कहीं आपको एक सौ पचासी भी मिल जाता है। बृहद्रथ बौद्ध धर्म का ही अनुयायी था, यानी कौन से धर्म का? बौद्ध धर्म का। बृहद्रथ ने पुराणों के अनुसार लगभग सात वर्ष तक राज यानी राज किया था। यहाँ पर राज नहीं है, राज किया था या शासन किया था। कितने वर्षों तक? सात, यानी एक सौ सतासी से एक सौ अस्सी ईसा पूर्व। कहीं कहीं ये जो शासनकाल है आपको एक सौ सतासी से एक सौ पिचासी ईसा पूर्व मिलता है, लेकिन पुराणों के जो अनुसार बताया गया है ये सात साल का ही जो राज है इसका बताया गया है कि ब्रहद्रथ मौर्य ने सात वर्षों तक शासन किया था। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। साथ ही साथ जो इसकी हत्या की थी इसी के सेनापति किसने? पुष्यमित्र ने की थी। और नए राजवंश की स्थापना की थी, इसका नाम क्या था? शुंग वंश था। तो जो बृहद्रथ था यानी मौर्य वंश का अंतिम शासक था, इसने लगभग सात वर्षों तक शासन किया था और इसकी जो हत्या थी इसी के सेनापति पुष्यमित्र शुंग ने करके शुंग राजवंश की स्थापना की थी। तो फ्रेंड्स ये छोटा सा वीडियो था, यहाँ से कभी कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आए, इसको लाइक शेयर करना ना भूले। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।